हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम आरपीओसी के बारे में बात करेंगे, यानी कि रिटर्न प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन। ये कब शो होता है, इसके शो होने के क्या-क्या रीजन हो सकते हैं और ऐसी कंडीशन में हम इसको कैसे ठीक कर सकते हैं, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को अच्छे से और पूरा जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आने, आगे आने वाली सारी वीडियो मिल सके। आरपीओसी आपको शो कब होता है, इसके बहुत सारे रीजंस होते हैं कि किन किन कंडीशन में आपके यूट्रस में कंसेप्शन के टुकड़े दिख सकते हैं। आरपीओसी का मतलब क्या होता है? रिटर्न प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन, यानी कि गर्भधारण का कुछ अंश बच्चादानी के अंदर बच गया है जिसके कारण हमको समस्या हो रही है। जैसे कि नॉर्मल डिलीवरी के बाद भी कई बार टुकड़े छूट जाते हैं, कई बार सिजेरियन डिलीवरी के बाद भी प्लेसेंटा का अंश छूट जाता है या फिर ब्लड के क्लोट्स छूट सकते हैं। तो सिजेरियन डिलीवरी के बाद भी यूट्रस की अच्छे से सफाई नहीं होती है तब भी रिटर्न प्रोडक्ट शो हो सकता है। इसके बाद में या तो आपका मिस्ड एबॉर्शन हो गया है, या फिर आपने डीएनसी करवाई है, या फिर एबॉर्शन की दवाइयाँ खाई है, जिसके बाद भी कई बार अल्ट्रासाउंड में रिटर्न प्रोडक्ट शो होता है। ये तो कुछ कारण हो गए। अभी हम बात करें कि इस कंडीशन को हम कैसे ठीक कर सकते हैं, तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपको आरपीओसी है? तो जब भी हम अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, जैसे कि बहुत सारे केसेस में आ, हमको पता नहीं चलता है कि रिटर्न प्रोडक्ट है, पर कई बार जैसे महिलाएं एबॉर्शन की दवाइयाँ खा लेती है, जैसे एमटीपी किट, एबॉर्शन कराने वाली जितनी भी दवाइयाँ आती है, अनवांटेड किट, मिफेजेस्ट किट, खुशी किट, ऐसी बहुत सारी दवाइयाँ आती है। अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई, हटाने के लिए हमने दवाई खा ली थी। अभी हमको 25 दिन हो गए, 20 दिन हो गए, 15 दिन हो गए, हमारी ब्लीडिंग नहीं रुक रही, तो अभी क्या करें? तो जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर सबसे पहला आपको बोलता है कि भाई आप अपना अल्ट्रासाउंड करवाओ, बीटा एचसीजी टेस्ट करवाओ, फिर देखेंगे कि क्या कंडीशन है, किस वजह से आपकी ब्लीडिंग नहीं रुक रही है। आप डॉक्टर के पास अल्ट्रासाउंड कराने जाते हैं, अल्ट्रासाउंड में आता है कि आरपीओसी दस एम एम आ रहा, पंद्रह एम एम आ रहा, बीस एम एम आ रहा, पच्चीस एम एम आ रहा, यानी कि इतना मिनिमम होता है। अगर आ, आपका इंटू इंटू में आ रहा है तो इसका मतलब कि बहुत ज़्यादा मटेरियल बचा हुआ है, पर कई बार लंबाई, मोटाई और चौड़ाई में सब में बच जाता है तो वो ज़्यादा होता है। अगर मिनिमम रिटर्न प्रोडक्ट आ रहा है तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं? इसके लिए बहुत सारी मेडिसिन अवेलेबल होती है जो कि डॉक्टर आपकी कंडीशन देख करके आपको प्रिस्क्राइब करते हैं। उनको लेने के बाद में आपका आरपीओसी ठीक हो सकता है, मतलब जो भी क्लोट्स अंदर थे वो मेडिसिन लेने के बाद में निकल जाते हैं। उसके बाद में हम फिर से रिपीट स्कैन करवाते हैं ताकि उसमें देखते हैं कि जो कचरा बचा हुआ था पहले, जो रिटर्न प्रोडक्ट आ रहा था वो साफ हुआ कि नहीं हुआ।
जैसे कि मेडिसिन के बारे में हम बात करें तो बहुत सारी मेडिसिन ऐसी आती है जिनको दे करके हम इसको साफ कर सकते हैं। यह आपकी कंडीशन पे डिपेंड करता है कि कौन सी मेडिसिन देना है, कितना डोज देना है और क्या खाने पीने में देना है। जैसे कि कई बार डॉक्टर आपको किट भी रिपीट करवा सकते हैं जो पूरी पांच टेबलेट्स होती हैं, या फिर कई बार मिसोप्रोस्टल देके भी काम चला सकते हैं। मिसोप्रोस्टल के जैसे हम फोर टेबलेट वेजाइनली इंसर्ट करवा सकते हैं, दो टेबलेट खाने के लिए भी दे सकते हैं, या कई बार आठ टेबलेट दस टेबलेट भी दे सकते हैं कि भाई सुबह शाम सुबह शाम लो चार पाँच दिन के लिए, जो भी बचा है कचरा सब साफ हो जाएगा। इसके बाद में मेथार्जिन टेबलेट भी दे सकते हैं। मेथार्जिन टेबलेट का मुख्य काम ये होता है कि जो भी कंसेप्शन का प्रोडक्ट बचा है उसको वो बाहर निकालने में हेल्प करती है। यूट्रस का साइज भी बढ़ जाता है प्रेगनेंसी के दौरान, और रिटर्न प्रोडक्ट है तो यूट्रस का साइज कभी भी नॉर्मल नहीं आता है। आप जब अल्ट्रासाउंड करवाते हो तो उसमें बोलेंगे या तो इनलार्ज हो रहा है या फिर बल्कि यूट्रस आ रहा है, मतलब यूट्रस का साइज बड़ा हुआ है। तो जो यूट्रस का साइज बड़ा हुआ है, मेथार्जिन टेबलेट लेने के बाद में उसका साइज छोटा होने लग जाता है, उसमें कॉन्ट्रैक्शन आते हैं जिसके कारण जो भी मटेरियल है वो आउट हो जाता है, यानी कि बाहर निकल जाता है। तो अगर मिनिमम रिटर्न प्रोडक्ट है तो अगर आपके डॉक्टर आपको बोल रहे हैं कि डीएनसी ही करवाना पड़ेगा, दवाइयों से पॉसिबल नहीं है, तो हम एक बार मेडिसिन देकर के ट्राई कर सकते हैं। अगर नहीं निकलता है तो फिर लास्ट ऑप्शन डीएनसी तो है ही। तो अगर आपके डॉक्टर मेडिसिन देने के लिए तैयार नहीं होते तो इसी कंडीशन में आप अपॉइंटमेंट बुक करके मुझसे भी बात कर सकते हैं। हमारी ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है, जो नंबर दिया गया उस पर अपॉइंटमेंट बुक करके आप मुझसे बात कर सकते हैं। फिर जो भी रहता है प्रोसीजर वो आगे हम समझते कि क्या करना है। आ, आपको डॉक्टर कौन सी कंडीशन में मेडिसिन रिकमेंड नहीं कर सकते हैं? क्या आपको ब्लीडिंग काफी टाइम से हो रही, हीमोग्लोबिन का लेवल डाउन हो गया है, मतलब टेन ग्राम पर डीएल से डाउन, मतलब नीचे आ रहा है, टेन परसेंट से कम आ रहा है। इसके बाद में आपको ब्लीडिंग हेवी हो रही है, काफी दिनों से हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में आपको डीएनसी करवा लेना ही बेहतर है, यानी कि बच्चेदानी की सफाई करवा लेना सबसे बेस्ट है। इसके लिए दस डॉक्टरों से जाके नहीं मिलना चाहिए। पर हाँ, सेकंड ओपिनियन हर एक पेशेंट को लेना चाहिए। एक डॉक्टर ने जो बोल दिया फाइनली वही नहीं मानना चाहिए, आपको सेकंड ओपिनियन की जरूरत होती है। हाँ, सेकंड ओपिनियन में ये हो सकता है कि भाई दूसरा डॉक्टर जो कि अच्छे से आपको ट्रीट करे और आपकी रिपोर्ट्स वगैरह देख के अगर आपकी कंडीशन सही है तो मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर देते हैं। मिनिमम आरपीओसी में कोई बहुत ज़्यादा डीएनसी की नीड नहीं होती है, बट कुछ केसेस में ऐसा होता है कि मेडिसिन देने के बाद भी अगर साफ नहीं होता है तो उस केस में हम डीएनसी प्रेफर करते हैं पेशेंट को कि भाई आप करवा लो, लास्ट ऑप्शन डीएनसी है, नहीं तो आप, आपको आगे जाके प्रॉब्लम भी हो सकती है। अब इसके बाद में एक और ऑप्शन आता है, जैसे कि बहुत सारे पेशेंट है, जैसे कोई इंगेज्ड है, अनमैरिड है, कोई फैमिली वाले पेशेंट है जो नहीं जा सकते बार बार डॉक्टर के पास में, तो हम बेसिकली RPOC में यानी कि रिटर्न प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सेप्शन में।
तीन ऑप्शन पेशेंट के साथ में रख सकते हैं। जैसे कि पहला ऑप्शन तो आ गया कि भाई आपको रिटर्न प्रोडक्ट बचा है, आप डीएनसी करवा लो। डीएनसी नहीं करवाना है तो मेडिसिन दे करके हम ट्राई कर सकते हैं कि अगर निकल जाए तो ठीक है, नहीं निकले तो फिर जब तीसरा नंबर आता है कि अगर आप वेट कर सकते हो तो हो सकता है कि आपका जो नेक्स्ट पीरियड आने वाला है उसमें भी ये जो मिनिमम आरपीओसी है ये क्लीन अपने आप क्लीन हो सकता है। इसके लिए आपको हल्दी वाला दूध कंटिन्यू रखना है, डॉक्टर से आप एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करवा सकते हो। इसके बाद में अगर आपको पेट में ज़्यादा दर्द होता है, कमर में दर्द हो रहा है और अंदर से जो लिक्विड आ रहा है, यानी कि किसी को येलो डिस्चार्ज होता है, किसी को ब्राउन होता है, किसी को वाइट होता है, किसी को पिंकिश होता है, अगर उसमें स्मेल आ रही है तो फिर आपको डीएनसी करवा लेना चाहिए। वो आपकी कंडीशन पे डिपेंड करेगा। और अगर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, बस रिटर्न प्रोडक्ट आ रहा है, आपने उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर से मेडिसिन भी ले ली, उसके बाद भी ब्लीडिंग स्टार्ट नहीं हुई है, तो आप अपने पीरियड आने का वेट कर सकते हो। पीरियड के दौरान यूट्रस की नॉर्मली क्लीनिंग होती है, जो नेचुरली होती है, उस क्लीनिंग के दौरान जो भी कचरा है वो सब अपना आप निकल सकता है। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने आरपीओसी क्या होता है, कब शो होता है और उसका क्या ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जाना है। धन्यवाद।